स्वागत है आपका Self Study के इस चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बेसिक ऑफ इंग्लिश यानी इंग्लिश की बिल्कुल शुरुआत से हम स्टार्ट करने वाले हैं, इंग्लिश ग्रामर की बिल्कुल शुरुआत से, और एडवांस लेवल तक जाएंगे। और जिसको भी नहीं आती, वो हिंदी मीडियम से हो या इंग्लिश, इंग्लिश मीडियम से हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम बिल्कुल बेसिक से करने वाले हैं। तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है कि हमें इंग्लिश नहीं आती तो नहीं आएगी, सारी चीज़ें आ जाएंगी। आप आराम से वीडियो को देखिए। तो फर्स्ट पहली पार्ट है ये, अ, इंग्लिश बेसिक का। यहाँ पे देखिए इंग्लिश ग्रामर कहते किसको हैं। अब देखो इसके पहले क्या आता है कि ए बी सी डी, ये अल्फ़ाबेट, ये तो मैं नहीं करवाने वाला हूँ, कहीं सोचो कि ए बी सी डी ये भी करवा दो सर, ये चीज़ें नहीं करवाने वाला हूँ। इसके बाद क्या आते हैं, वर्ड्स बनते हैं, वर्ड्स के बाद फ्रेज, क्लोज, सेंटेंस बनते हैं, उनके बारे में बात करूंगा। लेकिन अभी फिलहाल मैं इंग्लिश ग्रामर के ऊपर आया हूँ कि ये सेंटेंस भी आएंगे धीरे धीरे, आगे आने वाली वीडियो में सेंटेंस, क्लोज, फ्रेज सब चीज़ें आ जाएंगी। शुरुआत मैं कर रहा हूँ कि इंग्लिश ग्रामर की जो डेफिनेशन होती है वो क्या होती है। अगर आप इंग्लिश ग्रामर की डेफिनेशन देखें, देखो इसको कहते हैं सेट ऑफ रूल्स। यानी अगर आपको ये इंग्लिश ग्रामर की किसी भी बुक में आप डेफिनेशन का पता करो तो वहां आपको ये लिखेगा कि इंग्लिश ग्रामर होता है एक सेट ऑफ रूल्स होता है। अब सेट ऑफ रूल्स किस चीज के? सेट ऑफ रूल्स होते हैं कि आपको Parts of Speech की नॉलेज होनी चाहिए। Parts of Speech, अभी आऊंगा Parts of Speech कितने टाइप के होते हैं। Parts of Speech की आपके पास नॉलेज होगी, वो नॉलेज को ही सेट ऑफ रूल्स कहा गया और वही इंग्लिश ग्रामर होती है। अब आओ जरा, क्या होती है knowledge of Parts of Speech? Parts of Speech sir, ये Parts of Speech होते क्या हैं? अपने पास आठ Parts of Speech होते हैं, noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन। ये आठ Parts of Speech होते हैं। कुछ लोग नौ कंसीडर करते हैं, कुछ ग्रामेरियन, कुछ दस कंसीडर करते हैं, कुछ नौ क्यों करते हैं, कुछ दस क्यों करते हैं, अभी हमारे पास वो मुद्दा नहीं है, हम उसके ऊपर अभी नहीं जाएंगे, आने वाले टाइम में वो सारी चीजें डिस्कस कर दूंगा। अभी हम आठ मान के चल रहे हैं, तो हम कौन सी कैटेगरी में आते हैं? आठ वाली कैटेगरी में, और ज्यादातर ग्रामर आठ वाली ही कैटेगरी को प्रेफर करते हैं, तो हम भी इसी कैटेगरी के अंदर हैं, जहां मेजोरिटी है वहीं हम जाएंगे। ओके, तो आठ Parts of Speech होते हैं। फिर से एक बार देख लो, इंग्लिश ग्रामर क्या है? सेट ऑफ रूल्स होते हैं। सेट ऑफ रूल्स बोले तो नॉलेज होनी चाहिए आपको Parts of Speech की। Parts of Speech कितने टाइप के Parts of Speech होते हैं? आठ Parts of Speech होते हैं। अब एक एक करके मैं थोड़ा थोड़ा ना ब्रीफ बताऊंगा, ब्रीफ मतलब कि ऊपरी तौर पे नहीं, बल्कि एक छोटा सा इंट्रो दूंगा कि नाउन क्या होता है। देखो नाउन किसी भी चीज का नाम एक नेमिंग वर्ड होता है, एक नेमिंग वर्ड होता है।
जैसे बेंच का नाम, कोई बेंच हो गया, किसी व्यक्ति का नाम हो गया, कोई स्थान का नाम हो गया, किसी जगह है, मतलब इन सब चीजों के जो नाम होते हैं उन्हीं को हम नाउन कहते हैं। जस्ट सिंपल, कोई गहराई वाली डेफिनेशन में नहीं जा रहे हैं। नाउन क्या होता है? किसी चीज का नाम हो गया, बस। प्रोनाउन क्या? प्रोनाउन ये इसका ही भाई है, नाउन का ही भाई प्रोनाउन है, बस ये इसकी रिपीटेशन को रोकता है। मतलब अगर एक बार तुमने किसी का नाम यूज कर लिया, राम यूज कर लिया, तो बार बार राम ना लिखकर उसकी जगह तुम ही यूज करोगे तो यही प्रोनाउन है। नाउन की रिपीटेशन को रोकने के लिए प्रोनाउन आता है। अगली चीज वर्ब। वर्ब क्या होता है? वर्ब एक एक्शन वर्ड है। एक्शन वर्ड बोले तो जिसमें कोई काम होता है, जो कोई काम दिखाता है, काम होना, कोई काम होता है। जैसे कोई भाग रहा है, कोई दौड़ रहा है, भागना दौड़ना तो जैसे एक ही हो गया, कोई सो रहा है, कोई कुछ खाना खा रहा है, कोई खेल रहा है, पढ़ रहा है, बोल रहा है, सुन रहा है, तो ये सारी चीजें क्या है? एक्शन ही तो है। इसी को हम कहते हैं वर्ब। एडजेक्टिव। एडजेक्टिव एक ऐसा शब्द है जो इन दो भाइयों की, इन दो भाइयों की विशेषता बताता है, विशेषता बताता है, या फिर इंग्लिश में कहें क्वालिफाई करता है, क्वालिफाई करते हैं। कोई अच्छा है, कोई बुरा, कोई छोटा, कोई बड़ा, कोई महंगा, कोई सस्ता, ये सारी चीजों के बारे में ये चीज बताती है, एडजेक्टिव बताता है। एडवर्ब, एडवर्ब जो है वो इनके बारे में बताता है, वर्ब और एडजेक्टिव, और खुद के बारे में बता देता है, ये एडवर्ब होती है। प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन का एक जस्ट सिंपल सी छोटी इंफॉर्मेशन लो कि इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम आते हैं, इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम आते हैं, इसे ही हम प्रीपोजिशन कहते हैं। कौन कौन से होते हैं आपने सुने भी हो ज्यादातर फेमस, टू, फ्रॉम, फॉर, यही तुम्हारे क्या होते हैं, प्रीपोजिशन होते हैं। और भी बहुत सारे होते हैं, अभी फिलहाल छोटी सी एक चीज बताइए, टू, फॉर, फ्रॉम, बिसाइड हो गया, बिटवीन, अमंग, बहुत सारे होते हैं। अभी मैं उसके बारे में नहीं जा रहा हूँ, अभी बच्चे को नहीं पता होता कि प्रीपोजिशन क्या होते हैं। सॉरी ये क्या हो गया, ओके एक मिनट, हाँ प्रीपोजिशन क्या होते हैं इसके बारे में मैं और ज़्यादा तब बात करेंगे धीरे धीरे जब लेक्चर स्टार्ट हो जाएंगे, अभी फिलहाल के लिए इतना बहुत है। कंजंक्शन क्या होता है? अगर आप इस वर्ड को अगर तोड़ें तो ये होता है आपका जंक्शन, और सी ओ एन इसका मतलब होता है ऐड करना। तो जैसे रेलवे जंक्शन होता है तो उसके जो जंक्शन होते हैं, जंक्शन को जोड़ना होता है, तो जंक्शन को जोड़ने का काम कौन करता है? जंक कंजंक्शन करता है। जैसे ये तो बहुत फेमस चीज है एंड और, ये तो मुझे लगता है कि हर बच्चे ने सुनी रखा होता है कि एंड और, ये जो चीजें होती हैं ये कंजंक्शन होती हैं, दो चीजों के जोड़ने के काम आती हैं, कंजंक्शन कहते हैं। फिर आता है अपने पास इंटरजेक्शन। इंटरजेक्शन का मतलब होता है, क्या हाँ ये रहा, इंटरजेक्शन का मतलब होता है मूड बताना, कोई खुश है, कोई उदास है, तो ये मूड बताने के काम आती हैं, ये होते हैं इंटरजेक्शन। ओके, थोड़ा बहुत इंट्रो मैंने आप लोगों के बारे में, इन चीजों के बारे में मैंने आप लोगों को यहीं दे दिया। बहुत डिटेल से करेंगे, ब्रीफ में भी करेंगे, डिटेल में भी जाएंगे, हर चीज करने वाले हैं। एक छोटा सा इंट्रो था ताकि आगे आने वाले कुछ चीजें हैं वो आप लोगों को समझ में आ जाए। तो ये थी parts of speech. Parts of speech आठ होते हैं, थोड़ा बहुत मैंने आप लोगों को इंट्रो दे दिया। अब जरा इस Parts of Speech को समझते हैं।
Parts of speech इसका नाम ही क्यों पड़ा, आओ जरा Parts of Speech समझो। जैसे कि सेंटेंस है, ये एक सेंटेंस है, Amit bought a book, Amit ने एक किताब खरीदी थी। अभी मत जाना कि टेंस कौन सा है, टेंस टोन्स के, इसकी सब चीजें हटा दो, जो चीजें बोल रहा हूँ उसी पर फोकस करना। अमित बोट अ बुक, इस चीज के ऊपर आते हैं। सेंटेंस लिखा। अब ये जो हर एक वर्ड को, हर एक वर्ड को मैंने अलग-अलग तोड़ दिया। ये जो अमित है इसको इंग्लिश ग्रामर में क्या कहेंगे, नाउन कहेंगे। बोट इंग्लिश को इंग्लिश ग्रामर में क्या कहेंगे, वर्ब कहेंगे। ए क्या होता है, आर्टिकल होता है। बुक, बुक इंग्लिश ग्रामर में क्या कहेंगे, नाउन कहेंगे। किसी चीज का नाम तो है, किसी व्यक्ति का नाम है, कोई एक्शन हो रहा है यहाँ पे। और ये ए आर्टिकल, इसके बारे में डिस्कस करेंगे अभी फिर से। देखो अभी फिलहाल बेसिक है तो भागने की कोशिश मत करना कि आर्टिकल सर ये कैसे क्या हो रहा है, ये आपने अभी तक बताया नहीं, तो अभी भागने की कोशिश मत करना। तीन आर्टिकल होते हैं, यही मैं आपको एक बार बता देता हूँ ब्रीफ, थोड़ा सा। ए एंड तीन आर्टिकल होते हैं, इसके बारे में बाद में बात करेंगे, इसको छोड़ते हैं एक बार। तो ये आर्टिकल हो गया, इतनी चीज क्लियर होगी। ये अलग अलग ही तोड़ना, इसको Parts of Speech ही कहते हैं। एक सेंटेंस को एक ये स्पीच होती है, इस स्पीच को तोड़ देना पार्ट्स में, इसी को तो Parts of Speech कहते हैं। ये नाउन हो गया, ये वर्ब हो गया, और ये आर्टिकल हो गया, नाउन हो गया। तो एक जो सेंटेंस होता है वो बहुत सारे Parts of Speech से मिलकर बना हुआ होता है, उसमें एडजेक्टिव आते हैं, उसमें एडवर्ब आते हैं। क्लियर? अब देखो आगे जाने से पहले कुछ चीजें यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। हम जब, मैं जब पढ़ाऊंगा तो मेरा पढ़ाने का तरीका क्या हुआ, जैसे अभी आपने सेंटेंस देखा, ऐसे बहुत सारे सेंटेंस आएंगे, उन सेंटेंस में हर एक सेंटेंस को ब्रेक करना, जैसे ब्रेक करना मतलब तोड़ना, उस तोड़ तोड़कर आपको बताना कि ये जो वर्ड है वो क्या है, इसका Parts of Speech क्या है, इसका Parts of Speech क्या है, इसका Parts of Speech, ऐसे हर एक का Parts of Speech मैं आपके सामने डिस्कस करता चलूंगा। अब ये सब क्यों करूंगा मैं, हर एक सेंटेंस को तोड़ूंगा क्यों, ब्रेक क्यों करूंगा? उसका रीजन ये है कि अगर आपको यही नहीं पता होगा कि यहां पर जो ये Parts of Speech लगा है उसकी पोजीशन यहां पर है या नहीं है, तब तक आप कैसे एरर फाइंड आउट करोगे। अरे भाई अगर आप डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर तो पहले आपको आपसे बीमारी तो पूछेगा कि आपको बीमारी क्या है, ऐसे थोड़ा ना जाते ही आपको गोली दे देगा कि लो भैया ये गोली खा लो बीमारी ठीक हो जाएगी। जब तक आपको Parts of Speech की नॉलेज नहीं होगी तब तक आपको कैसे पता चलेगा कि भैया एरर क्या होगा, और उस Parts of Speech की नॉलेज कैसे आएगी? हर एक सेंटेंस को ब्रेक करके देखेंगे और पता करेंगे कि भैया यहाँ पर जो ये नाउन लिखा हुआ है क्या इसकी पोजीशन यही थी, यहाँ जो वर्ब लिखी हुई थी इसकी पोजीशन क्या यही थी, या यहाँ पर ये जो नाउन लिखा हुआ था इसकी पोजीशन यही थी। तो इन सब चीजों के बारे में हम धीरे धीरे ऐसे पता करते चलेंगे जब इनको ब्रेक करेंगे। क्लियर? आओ जरा एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। हम, हमने पता कर लिया कि अमित क्या है नाउन, बोट क्या है वर्ब, ए क्या है आर्टिकल, बुक क्या है नाउन। अगले स्टेप आते हैं। अब, अब ये जो नाउन मैंने यहां पे लिखा, इसको इंग्लिश ग्रामर में, यानी अमित को हमने इंग्लिश ग्रामर में नाउन कहा। अब दो चीजें होती हैं, एक होता है नाम, एक होता है काम। समझना जरा, अमित, इसका इंग्लिश ग्रामर में नाम क्या हो गया? नाउन हो गया। अब कुछ ना कुछ तो काम करेगा ना। देखो जितने भी आठ Parts of Speech है, हर एक का कुछ ना कुछ काम दिया होता है। अगर काम नहीं होता तो वो Parts of Speech में इंक्लूड ही क्यों होते, समझ रहा? इनका कोई ना कोई ना नाम है और इनके साथ इनको कोई ना कोई काम दे रखा है। नाउन इसका नाम हो गया, काम भी तो दे रखा है ना। अभी काम डिस्कस करेंगे, अभी फिलहाल ये काम बता रहा हूं, ये काम करेगा यहाँ पे सब्जेक्ट बनने का या फिर ऑब्जेक्ट बनने का भी काम कर सकता है। वैसे पांच काम करता है, अभी उसके बारे में यहां पर मैं डिस्कस बिल्कुल भी नहीं करने वाला हूं। नाउन काम क्या करेगा? सब्जेक्ट बनने का और ऑब्जेक्ट बनने का। जैसे कि आप दे सकते हो कि ये रहा सब्जेक्ट बना हुआ है और यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट बना हुआ है, एक सब्जेक्ट बना हुआ है, एक ऑब्जेक्ट बना हुआ है। सर हमें कैसे पता चलेगा कब सब्जेक्ट होगा कब ऑब्जेक्ट होगा? Don't worry, मैं वो सारी चीजें क्लियर कर दूंगा, अभी यही चीजें क्लियर हो जाएंगी। आओ जरा ये पता कर लिया, नाउन हो गया, ये कर क्या रहा है, ये काम क्या कर रहा है, सब्जेक्ट बनने का। अब सब्जेक्ट कहते किसको है, अब जरा इसको समझ लो। सब्जेक्ट वो होता है जो एक्शन को करता है। सब्जेक्ट कौन होता है जो एक्शन को करता है? डूअर का मत, डूअर का मतलब हो गया एक्शन करने वाला। और ऑब्जेक्ट किसको कहते हैं? जो एक्शन का रिसीवर होता है। समझना, फिर से बता रहा हूं, सब्जेक्ट कौन होता है? जो एक्शन का डूअर होता है। सर हमें कैसे पता चलेगा एक्शन क्या होता है? अरे जो वर्ब होती है, अभी उसके बारे में बताऊंगा वर्ब क्या होती है। देखो वर्ब जो होती है जिसमें कोई एक्शन हो रहा हो, यहाँ पे एक्शन क्या हो रहा है? खरीदने का एक्शन हो रहा है, यहाँ पे खरीदने का एक्शन हो रहा है। कर कौन रहा है? ये अमित कर रहा है। तो ये जो अमित कर रहा है ये डूअर हुआ, डूअर हो, इसको हमने सब्जेक्ट कह दिया। अगला सेंट या अगले इसमें बुक पे आते हैं। ये बुक क्या है? नाउन है। ये इसके एक्शन इसके ऊपर हो रहा है, खरीदने का काम हुआ किसके ऊपर? इस बुक के ऊपर। तो ये रिसीवर हुआ, ये रिसीवर हुआ, इसलिए हमने इसको क्या कह दिया? ऑब्जेक्ट कह दिया। समझ रहे हो? नाउन क्या काम करता है? सब्जेक्ट बनने का। और सब्जेक्ट कब होता है? जब ये डूअर होता है, यानी कोई काम करता है। और ऑब्जेक्ट कब होता है? जब ये रिसीवर होता है। इतनी चीज क्लियर। अब आते हैं इस, इस वर्ब के ऊपर। वर्ब क्या होती है? एक एक्शन वर्ड होती है, एक एक्शन वर्ड होती है। इसके बारे में थोड़ा सा आपको क्लियर कर देता हूं वर्ब के बारे में, अभी आपके बारे में, क्योंकि वर्ब से ही सेंटेंस ब्रेक करना हम सीखेंगे शुरुआत से। तो वर्ब के बारे में थोड़ा बहुत यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। वर्ब क्या होती है? एक एक्शन वर्ड होता है। अब जरा वर्ब की कुछ फॉर्म्स हमने पढ़ी हुई होंगी, मुझे लगता है कि हर बच्चे ने ये तो पढ़ा हुआ होता है, V one, V two, V three, V four, V five, ये पांच पांच वर्ब हमने हमारे सामने ऐसे रटवा दी जाती हैं कि ऐसे ऐसी वर्ब चलती हैं। इसको ज़्यादातर हम वी वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में I N G इस नाम से भी बोलते हैं, वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में I N G हम इसको भी कहते हैं। दरअसल ये एक्चुअल में है क्या, इनका जो असलियत नाम है, असली में जो नाम है वो ये है। इनको कहते हैं प्रेजेंट बाय और बाइस। जो आप ये देख रहे हो ना, ये वाला बाय और ये वाला बाय, बाइस, इसके साथ एस लगा रखा है, इसको मैंने यहां पर एक साथ मिला दिया, बाय और बाइस, ये होती है प्रेजेंट। फिर बोट जो यहां पर आप we to लिख रहे थे, इसको कहते हैं पास्ट। अगली जो ये we three थी, इसको कहते हैं हम पास्ट पार्टिसिपल।
और यहाँ पर ये जो बाइंग थी ये इसको कहते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। अभी इनकी स्पेलिंग सेम होगी तो इसके ऊपर कंफ्यूज मत हो जाना कि सर ये आपने इसको पास्ट कह दिया, ये तो स्पेलिंग सेम है, ये we three है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, इसलिए यहाँ पे इसको पास्ट पार्टिसिपल बोला गया। कंफ्यूज मत होना, एक पास्ट है एक पार्ट, पार्ट, पास्ट पार्टिसिपल है। कुछ फॉर्म ऐसी होती है जिनकी V two V three same चलती है। क्लियर? अगर मैं यहाँ पे लिखूं गो, वेंट, गोन और गोइंग, यहाँ पर चीजें क्लियर हो जाएँगी। देखो ये प्रेजेंट है, इसके साथ गोज आएगा, ये प्रेजेंट है, ये पास्ट है, ये पास्ट पार्टिसिपल है और ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है। अब यहाँ पर देखो ये, ये इनकी तो सेम थी लेकिन यहाँ पर इनकी सेम नहीं है, ये अलग-अलग है। तो कुछ एक वर्ब ऐसी होती है जिनकी पास्ट पार्टिसिपल और प्रेजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल और, अ, पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल क्या होती है, सेम होती है। कुछ एक ऐसी वर्ब होती है जिनकी ये फॉर्म जो होती है वो सेम नहीं चलती। क्लियर? अब आओ जरा इनके ऊपर, इसके ऊपर डिस्कस करते हैं बाय और बाइज। सर आपने यहाँ पर बाय और यहाँ पर बाइज लिखा, फिर आपने एक कर दिया, सर इसमें पंगा क्या है, कैसे कौन सी यूज करते हैं, इसी के ऊपर आते हैं। देखो एक होती है सिंगुलर, एक होती है प्लूरल। इस चीज को समझो जरा। सिंगुलर का मतलब होता है एक वचन, एक वचन जो अकेला हो, ऐसे समझो। प्लूरल का मतलब होता है बहुवचन, जो दुकेला हो या एक से ज्यादा हो, दुकेला तो क्या कहें, दो, एक से ज्यादा हो। फिर से एक वचन हो और ये बहुवचन हो। क्लियर? मैंने इन दोनों चीजों को लिया है, वर्ब और नाउन को, इससे आप दोनों को अच्छे से समझ पाओगे। देखो अगर मैं कहूँ नाउन की बात करेंगे अभी, अगर नाउन में एक वचन मैं कहूँ, अगर ये कार है, अगर मैं कहूँ इसको अगर मुझे प्लूरल करना हो तो हम कैसे करेंगे? सिंपल, हर बच्चे को पता है, कार्स कर दो, सिंपल सी चीज, हर एक को पता होता है। अगर नाउन उसके साथ अगर एस लगा दें तो वो क्या बन जाते हैं, वो प्लूरल बन जाते हैं। इतनी चीज क्लियर हुई। लेकिन वर्ब में ये चीज उल्टी चलती है, वर्ब में ये चीज उल्टी चलती है। वर्ब अगर मैं कहूँ गो, तो ये अगर इसके साथ कोई एस या ई एस नहीं लगा है, गोज था क्या वहाँ पे, हाँ, एस या ई एस नहीं लगा है, इसके साथ अगर मैं एस या ई एस लगा दूँ तो ये सिंगुलर बन जाती है। ये अगर इसके साथ एस या एस नहीं लगा है तो वो प्लूरल होती है, और इसके साथ अगर एस या ई एस लगा दूँ तो वो सिंगुलर बन जाती है। जैसे ही, या फिर छोड़ो कोई नाम से करते हैं, अ, राम, राम गो या फिर राम गोस। अब इसके ऊपर देख लेते हैं, राम क्या है, इकलौता है, सिंगुलर है, सिंगुलर है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर है तो सिंगुलर के साथ सिंगुलर वर्ब आएगी। तो गो क्या है, प्लूरल अभी बोला मैंने, तो इसके साथ ये नहीं, राम गोज आएगा। इतनी चीज होगी क्लियर। तो ये होता है वर्ब का पंगा। दोनों क्या होते हैं, नाउन और, अ, वर्ब अपोजिट होती हैं इसको प्लूरल और सिंगुलर करने में। इसके साथ एस या ई एस लगाने पे ये क्या बनता है, प्लूरल बनता है, और इसके साथ एस या ई एस लगाने पर ये क्या बनता है, सिंगुलर बनता है।
इतनी चीज क्लियर हुई। अब सुनो, जो भी वर्ब होती है ना, जो भी वर्ब होती है, यहां पर आओ, अगर मैं इनमें से आपसे ये पूछूं buy, buys, bought, bought, buying, go, goes, went, gone, going, अगर मैं इनमें से पूछूं इस वाली, इस वाली वर्ब में वर्ब की बेस फॉर्म कहाँ, वर्ब की बेस फॉर्म क्या है जिससे सारी की सारी ये वर्ब बनी है, तो वर्ब की बेस फॉर्म होती है ये बाय, ये आपकी वर्ब की बेस फॉर्म है। और जो वर्ब की बेस फॉर्म होती है, जो वर्ब की बेस फॉर्म होती है वो प्लूरल ही होती है। मतलब ऐसा समझो ये जो वर्ब पैदा होती है ना वो प्लूरल पैदा होती है, इसको हमें सिंगुलर बनाना पड़ता है। अभी यहां पर बता रहा हूं, ठीक है, कहीं, अ, ऐसा नाउन के साथ भी होता है कि जब भी ये पैदा होता है सिंगुलर होता है और इसको हमें प्लूरल करना पड़ता है। अभी फिलहाल बेसिक स्तर के ऊपर है, कुछ चीजें आने वाले टाइम में चेंज हो जाएंगी, वो मैं आपको समझा दूंगा, सिखा दूंगा, बता दूंगा, तो अभी टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। इतनी चीज क्लियर होगी। अभी मैंने आप लोगों को ये नाउन प्रोनाउन का भी बता दिया कि नाउन होता है, ये वर्ब होता है, ये आर्टिकल होता है, नाउन होता है, इसको ब्रेक करना मैंने आपको थोड़ा बहुत यहाँ पर बता दिया। अब सर आपने ये बताया क्यों, सर ये इसका यूज कैसे करेंगे? सबसे बड़ी दिक्कत यही होती है कि बच्चा ये चाहता है कि उसने जितना भी सीखा उसका कहीं ना कहीं हम इंप्लीमेंटेशन कर लें। इंप्लीमेंटेशन कैसे कर लें? देखो इतनी इस वीडियो में जितनी बातें बताई हैं ना वो अभी एक बेसिक है, वो आधार है आने वाली जितनी भी वीडियो होंगी। और अभी जितना मैंने बताया उसको यहाँ पर इंप्लीमेंट करके मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे। शायद आपको थोड़ा बहुत ये सेंटेंस समझ आए, शायद किसी को थोड़ा बहुत भी ना आए, किसी को आ भी जाए। इस सेंटेंस को आप जब ये क्लासेस जो हैं वो, अ, पाँच छः क्लासेस हो जाएं तब आप इसको समझना, आपको डेफिनेटली ये सेंटेंस समझ आ जाएगा। ये पाँच छः छोड़ो, दो क्लासेस इसके बाद और हो जाए, यानी टोटल तीन क्लास हो जाए, तब आप इस सेंटेंस को ब्रेक करना डेफिनेटली आपको आ जाएगा। अब जरा समझो, अगर मैं इस सेंटेंस में वर्ब की बात करूं, इस सेंटेंस में वर्ब क्या है, इस सेंटेंस में वर्ब क्या है, तो वर्ब वो है जिससे एक्शन हो रहा हो, जो एक्शन करने का पता चल जाए। तो यहां पर देखो कंप्लीटेड और ये हैव, ये दो वर्ब है यहाँ पे, दो वर्ब क्या है, वैसे है तो एक ही, एक ही वर्ब है, लेकिन अगर इसको अलग अलग करूं तो ये होती है आपकी हेल्पिंग वर्ब और ये होती है आपकी मेन वर्ब। फिर से बता रहा हूं, देखो जो बच्चा ये कंफ्यूज हो जाए कि सर ये आपने अभी हेल्पिंग वर्ब नहीं बताया या मेन वर्ब नहीं बताया, सर हमें नहीं बताइए, टेंशन ना लो, सारी चीजें क्लियर कर दूंगा। इन सब चीजों को अभी फिलहाल के लिए इतना समझ लो, ये हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब है जो मैं कह रहा हूं अभी मान लो तुम। ये तो फिलहाल एक एग्जाम्पल है, मैंने ये समझाने के लिए, कई बच्चे ऐसे होते हैं वो जिद कर लेते हैं कि सर हमें कहाँ फायदा होगा इस चीज का, वो थोड़ा बहुत बता रहा हूं मैं। ये हेल्पिंग वर्ब होती है, मेन वर्ब होती है। अब ये जो है ऑफ, ऑफ होता है प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन अभी मैंने बताया प्रीपोजिशन क्या काम करता है, प्रीपोजिशन इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम आता है। और प्रीपोजिशन का एक पंगा और है, ये प्रीपोजिशन है ना, इसकी एक रिक्वायरमेंट है। रिक्वायरमेंट ये है कि भाई मैं अगर तुम मुझे जब भी यूज कर लो, मुझे यूज कर लो तुम, लेकिन जब भी यूज कर लो तो मेरे बाद ना एक ऑब्जेक्ट रख देना, मेरे बाद एक ऑब्जेक्ट रख देना।
क्योंकि मैं बिना ऑब्जेक्ट के आऊँगा नहीं, मेरा तो पेयर चलता है, प्रीपोजिशन प्लस में उसका ऑब्जेक्ट तो पेयर चलता है, ये तो कहता है ये। तो इसका ऑब्जेक्ट अगर हमें रखना है तो ऑब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन हमें रखना पड़ेगा, क्योंकि नाउन और प्रोनाउन तो दोनों भाई भाई है ना, तो दोनों में कोई भी आ सकता है। तो ये कहता है कि जब भी मुझे आओ तो मेरे पास एक नाउन या प्रोनाउन जरूर रख देना। तो ये रहा ऑफ और इसके बाद ये रहा बॉयज, जो इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। और प्रेपोजिशन और प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट का कोई भी वास्ता नहीं होता, कोई भी वास्ता नहीं होता वर्ब से, क्योंकि क्योंकि ये तो इंफॉर्मेशन ही ऐड करने का काम आ रहे हैं ना, इनका क्या लेना देना वर्ब से, इन्होंने तो इंफॉर्मेशन ऐड कर देनी है। अब ये दा क्या होता है, ये आर्टिकल होता है। इतनी चीज क्लियर होगी। अब आओ जरा, ये टास्क है, यहां पर ये टास्क ये ऑब्जेक्ट है, कंप्लीट क्या किया, इस कंप्लीट होने का काम होगा किसके ऊपर, इस टास्क के ऊपर। अगर आप वर्ब से, अगर आप वर्ब से व्हाट या हुम का रिप्लाई ले लो ना, व्हाट जो होता है वो चीजों के लिए होता है और हुम जो होता है वो इंसानों के लिए लगाया जाता है। अगर आप वर्ब से व्हाट या हुम का रिप्लाई ले लो, अगर आपको उसका रिप्लाई मिल जाता है तो आपको आपका ऑब्जेक्ट मिल गया। For example completed what, completed task, what लिखने से अगर उसका रिप्लाई मिल रहा है तो उसको आपको ऑब्जेक्ट मिल गया, तो ये ऑब्जेक्ट हो गया। और देयर जो है, ये वर्ड थोड़ा सा भारी है अभी समझने के लिए, अभी आप जो फर्स्ट लेवल के ऊपर है, बेसिक लेवल के ऊपर है, थोड़ा सा भारी है, इसको कहते हैं पोसेसिव एडजेक्टिव। पोसेसिव एडजेक्टिव, वैसे मुझे इस सेंटेंस में एक ही एरर करना चाहिए था, मैं लेकिन मैंने कर दिया, दो दो एरर कर दिया, कोई बात नहीं। अब आओ, ये जो सेंटेंस होते हैं ना, सेंटेंस बनने की रिक्वायरमेंट क्या होती है, सेंटेंस बनने की रिक्वायरमेंट होती है एक सब्जेक्ट हो और एक वर्ब हो। सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट यही है, एक सब्जेक्ट और वर्ब हो, सब्जेक्ट और वर्ब हो, ये रिक्वायरमेंट है। ये रहा वर्ब और इसके लिए ये वर्ब है पूरी की पूरी, इसके लिए सब्जेक्ट के लिए मेरे पास क्या शब्द बचा, देखो ये तो प्रेपोजिशन बन गया, ये आर्टिकल बन गया, ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन गया, ये तो दोनों वर्ब है, ये पोसेसिव एडजेक्टिव है। पोसेसिव एडजेक्टिव का मतलब होता है अधिकार, अधिकार जताना, किन का टास्क, उनका टास्क। तो इसने तो अधिकार जता दिया, इसके ऊपर ये टास्क और ये ऑब्जेक्ट बन गया। इसको तो अपना ऑब्जेक्ट नहीं, सब्जेक्ट नहीं मिला ना, तो इसको अपना सब्जेक्ट मिलेगा कहां, ये रहा, ये एक वर्ड बचा हुआ था, यही इसका सब्जेक्ट बनने का काम करेगा, यही इसका सब्जेक्ट बनने का काम करेगा। अब अगर इसने सब्जेक्ट बनने का काम कर दिया तो अगर ईच के बारे में मैं आप लोगों को थोड़ी बहुत जानकारी बताऊं तो ईच जो होता है, ईच एक ऐसा वर्ड है, ये प्रोनाउन है, डिस्ट्रीब्यूटिव टाइप का प्रोनाउन है। टेंशन ना लो, मैं ये भारी भारी वर्ड यूज कर रहा हूं, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ये प्रोनाउन है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन है। ये क्या काम करता है, ये एक एक करके बात करता है।
एक एक करके बात करता है। अगर एक एक करके बात करता है तो सिंगुलर करता है, प्लूरल करता है, पहले तो ये सोचो सिंगुलर करके ही बात करेगा, क्योंकि एक एक करके बात करेगा तो सिंगुलर करके बात करेगा। और सिंगुलर के साथ वर्ब कैसी आती है? सिंगुलर आती है। वर्ब कैसी आएगी? सिंगुलर आएगी। तो वर्ब सिंगुलर आएगी तो जरा आओ सिंगुलर के ऊपर आते हैं। हैव क्या होता है? हैव होता है प्लूरल, हैव होता है प्लूरल, तो ये हैव कटेगा और यहाँ पर क्या आएगा? हैज आएगा। तो ये चीजें थी समझाने की। और एक और एरर है, यहाँ पर देयर कट के हीज आएगा। टेंशन ना लो, ये आने वाले टाइम में सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। आज सेंटेंस समझ नहीं आ रहा, कुछ टाइम बाद ये सेंटेंस आप खुद करते मिलोगे। आया समझ में? तो ये था एक छोटा सा इन्फो, इंफॉर्मेटिव टाइप की एक वीडियो बेसिक थी आप लोगों को मैं कैसे पढ़ाने वाला हूँ। आपको मैंने बता दिया कि वर्ब क्या होती है, वर्ब के बारे में थोड़ा बहुत आपको बता दिया, फिर ये वर्ब की टाइप थी यहाँ पर, आ, ये subject, object, doer, action word, ये सारी चीज़ें मैंने बता दी। तो बस आज के लिए मैंने इतना ही रखा है। I hope so आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। तो बस आज के लिए इतना ही रखा।